तो सद्गुरू मैं आपसे ये पूछ कर शुरुवात करना चाहूंगा कि मैं अपने जीवन में आपसे बड़े मल्टी टास्कर से अब तक तो नहीं मिला हूँ आप लोगों के साथ अच्शी बातें साजह करते हैं लाखो लोगों के साथ और आप गॉल्फ कहिलने के लिए भी समय निकाल लेते हैं इक कि तरह मुट साइकल भी चलाते हैं मुझे नहीं पता आप और क्या-क्या करते हैं आप अपना समय कैसे अच्छी बात नहीं थी मुझे नहीं पता कि आप और क्या-क्या करते हैं ये ठीक चीज नहीं है नहीं मैं वास्तव में हैरान हुएंट और ऐसे भी लोग हैं जो बहुत रहते हैं या हमें ऐसा लगता है कि हम व्यस्त लोग हैं, हम जानना चाहते हैं कि आप अपने टाइम को कैसे मैनेज करते हैं और आप हमें किस तरह के सला देना चाहते हैं ताकि काम के अलावा का हमारा जीवन ज्यादा सार्थक हो सके ताकि आप जैसा सार्थक जीवन जीते हैं हम उसके थोड़ा और करीब पहुँच सकें जब मैं लोगों को देखता हूँ जैसे जैसे मैं और ज्यादा यात्राइं कर रहा हूँ और हर तरह के लोगों से व्यवसाई, शिक्षा और विज्ञान से जुड़े और दुनिया भर में आम लोगों से मिलता हूँ मैं देखता हूँ कि ज्यादा तर लोग दिन के उन 24 घंटों में जो हमें मिले हैं व्यस्त रहने के अपेक्षा किसी सोच विचार में ज्यादा डूबे रहते हैं मतलब ये कि उनके अपने विचार और उनके अपनी भावना इतना बड़ा मुद्दा है कि उनका ज्यादतर वक्त उनसे निपटने में लग जाता है हो सकता है कि वो काम कर रहे हूँ लेकिन काम के दोरान भी उनके भीतर काफी संघर्ष चलता रहता है अगर आप किसी भी तरह के खेल या रचनात्मक कार्य में है तो आपको पता होगा कि थोड़े से भी संघर्ष का मतलब होगा कि आपकी बॉल कहीं और चली जाएगी आपके रागताल कहीं और चले जाएगे आपकी पेंटिंग कहीं और चली जाएगी कुछ भी ठीक से नहीं होगा या दूसरे शब्दों में जो चीज बड़ी आसानी से हो सकती है दुर्भाग इसे बड़ी मुश्किल से होती है मुख्य रूप से ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्हें एक असाधारन गैजिट या एक कमाल की मशीन दी गई है जो की मानव तंत्र है और उससे भी बढ़कर दिमाग नाम की एक जबरदस चीज मिली हुई है वो चलाने की कोशिश कर रहे है इस कमाल की मशीन को या गैजिट या कम्प्यूटर को अगर आप इसे इस नाम से बुलाना चाहें बिना इसका यूजर मैनियल पढ़े हर दिन अपनी ही चीज के साथ संधर्ष करते रहते हैं और ये बीस की उम्र पार करने पर भी ठीक नहीं होता अपने आखरी दिन तक अपने मृत्यु शैया पर भी वो उनी चीजों से जूचते रहते हैं अपने विचारों और भावनाओं से अगर वो अपने जीवन में इसे संभालना जल्दी सीख ले तो मुझे यकीन है कि वो अपना काम जितने घंटों में खत्म करते हैं उससे आधे समय में खत्म कर सकते हैं और वो अभी जितने प्रोड़क्टिव हैं उससे कहीं ज्यादा हो सकते हैं मेरी कोशिश यही है कि मैं लोगों की जिन्दगी में ये संभाबना ला सकूँ ताकि आप सहजता से जीवन जी सकें संघर्ष के साथ नहीं एक चीज यह है जब हम काम कहते हैं बहुत से युवा लोग शांदार लोग हैं जिनको उनके शांदार काम के लिए पहचान मिल रही है उनके अलावा आम तोर पर काम का हमेशा मतलब रहा है लोगों को सिखाया जाता है कि उन्हें कड़ी मेहनद करनी चाहिए किसे ने उनको ये नहीं बताया कि उन्हें खुशी खुशी काम करना चाहिए किसे ने उनको ये नहीं बताया कि उनके काम में उनकी खुशी या उनका प्रेम जाहिर हो बस उने कड़ी मेहनद करनी है अगर आप कड़ी मेहनद करते हैं तो आपका जीवन नीरस हो जाएगा ये कुछ दूसरा हो ही कैसे सकता है आप किसी काम को कड़ी मेहनत के साथ सिर्फ तभी करेंगे जब आप नहीं जानते की इसे कैसे करना है अगर आप जानते की इसे कैसे करना है तो आप इसे आसानी से करेंगे तो ये बिना सीखे की कोई काम कैसे करना है अगर आप इसे करने की कोशिश करते हैं अपने बोध को बढ़ाने में परियाप्त समय नहीं लगाते और जीवन सिर्फ अभी व्यक्ती ही है तब जीवन एक बड़ा संघर्ष बन जाता है ज्यादतर लोग आजीवी का कमाने के अलावा कुछ भी नहीं कर रहे हैं और शायद बच्चे पैदा करना और एक दिन मर जाना और कुछ नहीं उनको लगता है कि वो कई चीज़ें कर रहे हैं लेकिन असल में वो बस यही सब कर रहे हैं खाना, सोना, बच्चे पैदा करना और एक दिन मर जाना और ये भी कितना बड़ा जमेला है हर दूसरा जीव इसे सहष्टा से कर रहा है एक केचवे से लेकर एक कीडे तक हर पशुपक्षी भी हर कोई ये कर रहा है ये सब अपना भोजन जुटाते हैं वो खाते हैं, वो सोते हैं, वो पैदा करते हैं और वो मर जाते हैं हमसे लाग गुना छोटे दिमाग के साथ भी वो ये सब कर पाते हैं इतने बड़े दिमाग के साथ इंसान संघर्ष कर रहे हैं उन चीजों के साथ नहीं जो वो कर रहे हैं बलकि अपने दिमाग के साथ ही संघर्ष कर रहे हैं उनके अपनी बुद्धी ये गंभीर समस्या बन गई है हमारे जीवन में जो चीज सबसे बड़ा वर्दान है हमारे जीवन के लिए जो सबसे बड़ा उपहार है हमारी ये बुद्धी ये एक समस्या बन गई है क्योंकि वो नहीं जानते कि इसे कैसे संभालें वो नहीं जानते कि इसे कैसे इस्तिमाल करें ये लगातार उनके ही खिलाफ काम कर रही है जब मैं कहता हूँ कि ये आपके खिलाफ काम कर रही है लोग इसे कई तरह के नाम दे सकते हैं इसको बताने के लिए कई तरह के शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं वो इसे स्ट्रेस कह सकते हैं, टेंशन कह सकते हैं, दुख कह सकते हैं, डिप्रेशन कह सकते हैं, घबराहट कह सकते हैं, पागलपन कह सकते हैं मूल रूप से आपके बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है आपके बुद्धी आपके लिए काम नहीं कर रही है ये आपके खिलाफ काम कर रही है तो मेरा मूल काम ये है कि कम से कम आपका शरीर और आपका दिमाग आपके लिए काम करे हो सकता है कि कोई दूसरा आपके लिए काम ना करे इससे फर्क नहीं पड़ता कम से कम आपके शरीर और आपके बुद्धी को आपके लिए काम करना चाहिए अगर ये एक चीज ठीक हो जाती है तो आपके लिए प्रसन्नता से, शालीनता से, कारगर तरीके से जीना एक स्वाभाविक नितीजा होगा झालीनता से, प्रसन्नता से, ये एक बुद्धी को एक चाहिए